घ्लो फ्रेंद्ड इस वीडियो में आपको पॉंटर कनवर्जन बताने जा रहा हूं कैसे अब पो कउइंटर को कणवर्जन करना है ध्यान रखिएगा कभी भी आप फ्लोट के साथ करिएगा फ्लोट फ्लोट जो होता है फ्लोट हमेसा फ्लोटिंग पॉइंटर हैंडिल करता है ना कि कंपाइलर इंटीजर और क्रेक्टर को हैंडिल करते हैं कौन आपके कंपाइलर तो पॉइंटर कंवर्जन इंटर नीए पॉइंटर कंवर्जन तुणा एक पॉइंट सेकन सीखेंगे कि पॉइंटर कंवर्जन कैसे होगा सबसे पहले मैं आपको दिखाऊं में एंट आई एको टी सिश्टीफाइव आप प्रोग्राम को डिवक करें मेरे साथ कि हमें इसमें value भी श्टोर करानी होगी सबसे पहला कोश्चन यह उठता है कि क्या यह प्रोग्राम रण होगा तो यह प्रोग्राम रण होगा वार्निंग मैसेज के साथ रण होगा वार्निंग आईगी समयं सब्सप्रीशियस पॉइंटर कंवर्जन क्यों आएगी इसका इसका रीजन यह है कि इंटीजर नाम के वैरियेवल को हम एक्सेस कर रहे हैं करेक्टर नाम के पॉइंटर से इंटीजर नाम के वैरियेवल को इंटीजर नाम के वैरियेवल आपने डिफाइन किया है उसको एक्सेस कर रहे हैं पर किसके मात्यम से कर रहे हैं करेक्टर पॉइंटर से इस बज़े से आप उसा स्पीजियस पॉइंटर कन्वर्जन का वार्णिंग मैसेज आएगा चलेगा और इसका आउटपुट भी आएगा अब आउटपुट क्या आएगा बोड़ा ध्यान से देखेंगे सबसे पहले हैं इनटाइ इक वर्टव दू सिस्टीफाइफ है तो मैं टू सिस्टीफाइफ का पाइणरी लिखूंगा इसका जो बैसिक एदर्स यहांपे ने लिखा टू हैंडल और यहां पे इसका एदर्स लिखा है तू जी रो उन नेक्स्ट एडरस यहां से श्टार्ट ह तो 265 कैसे लिखा मैंने 1, 2, 4, 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 and 128 and 256 बाने निकालने के मेकनिजम बता रहा हूं मैं 256 प्लस 8 कितना हुआ 264, 264 and 1, 265 इस तरहे बाने निकालने के मेकनिजम है यहां से स्टार्ट करते हैं 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 and 256 तो हमें 265 के निकालना है तो 265 मतलब सबसे पहले 256 को एंड किया यह पाला पार्ट में आपको डिजिटल मिलूँगा इसलिए आप इसमें कन्फ्यूज ना हो डिजिटल लॉजिक में नंबर सिस्टम जब पढ़ेंगे तब यह टॉपिक उहां कवर करेंगे अभी आप 265 का बाइंडरी यहां पे यह लिख ले 265 का बाइंडरी हमारे पास यह होगा ऐसे सेब होगा इंटीजर टू बाइट लॉग होता है तो टू बाइट में यह वैल्यू जाएगी टू बा neuros पे मैंने करेक्टर पॉंट थी बनाया टू बाइटम इसका être प् PG ं इस टेप पर देखेंगे address of I को P में डालेंगे address of I आपका base address है two hundred तो यह आपका यहां पड़ेगा कितना address है आपका two hundred तो two hundred यहां डालेंगे तो यह किसको point करने लगेगा I को point करने लगेगा next step में क्या है value at P जो भी value value at P की बात करूंगा और में तो value at p आपका विए यह हो गया value at p ध्यान रखिएगा यह pointer चल तो जाएगा किसके साथ चल पाएगा suspicious pointer conversion warning message के साथ चलेगा और ध्यान रखिएगा यह character type का pointer है तो character type का pointer सिर्फ single byte को read करेगा यह single byte access करेगा अगर मैं इसका diagram मना हूँ कैसे चलेगा यह तो यह character type का है base address को point करेगा base address सिर्फ single byte को लेगा ना कि next byte लो लेगा क्योंकि यह character type का pointer character type का pointer single byte access करेगा इसकी mechanism क्या जाएगा single byte accessing single byte में कितनी value देगा यह value यहां लाके j में save करेगा कहां पे save करेगा j value add p को कहां डालिए j नाम के variable में डालिए तो value add p आपका यह हुआ, j में value जाएगी तो कितना access करेगा यह 0 0 0 0 1 0 0 1 और यह वाला पूरा वाला आपके यह पूरा पूरा अपने आप डेफॉल्ट 0 0 हो जाएगा तो अगर मैं बात करूं output हमारा क्या आया यहां पर हम printf करेंगे printf %dj तो अगर हम यहां पर decimal form में value print करेंगे तो यह 9 का binary होता है इसका output आएगा 9 यह 9 का output होता है जिस कैसे निकालेंगे 1 2 4 8 8 plus 1 9 तो यहां पर output आपको जो आएगा 9 आएगा जहान रखिएगा यह program चल जाएगा output इस condition पर 9 आएगा जबकि आपको output क्या चाहिए था 265 चाहिए था बड़ 265 आउपकुट नहीं आएगा क्योंकि problem है इंटीजर नाम के variable को आप character pointer से access करने की कोसिस कर रहे हैं अब इस program को अगर हम correct करना चाहें तो यह line अगर हमारी correct होगी यह वाली line जो आपकी है इस line को थोड़ा सा modify करना होगा temporarily हमें इस pointer को change करना होगा इंटीजर pointer उडाने के लिए बनेगा आई यहां पे 265 साइन होगा इसका address 200 है इसका address 300 है और यहां पे character pointer P है इसका address 400 है यहां पे value add address of i डालेंगे तो यह 265 तो इसके पाद जब यह point बहाएंगे तो इस point पे अब यह point ना करेंगे तो इसका output अब आपको मिलेगा 265 ध्यान डखेंगे यह मैंने लिख दिया है नोट जो मैंने भी आपको बताया इस वीडियो में वह आपको इस theory form में मिल जाएगा the above program gives warning message suspicious pointer conversion because we are storing integer variable address into character pointer this assignment is allowed but while accessing ie using p it can access only one byte which is unexpected result unexpected result आया था आपका 9 answer आया था यहां पे आपका 265 answer आया है unexpected result to overcome this problem convert p temporarily as an integer pointer using the statement value add j equal to value add integer pointer p यह statement के इस्तिमाल करके हम temporarily यहां पे character pointer को integer pointer की तरह बना लेंगे लेंगे